दोपहर तक sponsored by Kautilya academy Rewa.
नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है। दोपहर तक की दो बड़ी खबरों के साथ हाजिर हुए हैं। पहली खबर की बात करते हैं, भारत में मेडिकल की पढ़ाई अब हिंदी में होगी। देश में इसकी शुरुआत Madhya Pradesh से हो रही है। प्रदेश के संतानवे डॉक्टरों की टीम ने चार महीने में रात दिन काम कर अंग्रेजी की किताबों का हिंदी में अनुवाद कर तैयार कर लिया है। छः सोलह अक्टूबर को लाल परेड ग्राउंड में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह इन किताबों को लॉन्च करेंगे। चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग ने बताया कि Madhya Pradesh के मेडिकल कॉलेजों के प्रोफेसर और हिंदी के जानकारों ने एमबीबीएस फर्स्ट ईयर की किताबों का ट्रांसलेशन ट्रांसलेटेड वर्जन तैयार कर लिया है। इस पूरे प्रोजेक्ट को मंदार नाम दिया गया है। मंदार नाम रखने के पीछे ये विचार था कि जिस प्रकार समुद्र मंथन में मंदार पर्वत के सहारे अमृत निकाला गया था, उसी प्रकार से अंग्रेजी की किताबों का हिंदी में अनुवाद किया गया है। बताया गया कि मेडिकल में हिंदी में तीन किताबें तैयार कर ली गई हैं। मंत्री विश्वास सारंग ने कहा कि मुझे खुशी है कि दुनिया के उन देशों में अब भारत भी शामिल हो गया है जो अपनी मातृभाषा में मेडिकल की पढ़ाई कराते हैं। इसकी शुरुआत Madhya Pradesh से हो रही है। मंत्री विश्वास सारंग ने बताया कि पहले हमने ये विचार बनाया था कि हम भोपाल के गांधी मेडिकल कॉलेज में इसकी शुरुआत करेंगे, लेकिन अब किताबें पर्याप्त मात्रा में तैयार हो गई हैं। अब Madhya Pradesh के सभी सरकारी मेडिकल कॉलेजों में हिंदी में एमबीबीएस की पढ़ाई शुरू हो रही है। आ, उन्होंने कहा कि हमारी कोशिश है कि प्राइवेट मेडिकल कॉलेजों में भी हिंदी में एमबीबीएस की पढ़ाई जल्दी शुरू हो जाए। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के Madhya Pradesh आगमन की और कार्यक्रम की तैयारियां Madhya Pradesh में चल रही हैं। बढ़ते हैं दूसरी खबर की ओर। नर्मदा के पानी से अब प्रदेश की दो लाख चौदह हजार हेक्टेयर फसल की सिंचाई की जाएगी। सिंचाई के साथ ही नर्मदा नदी के जल से 100 मेगावाट बिजली का भी उत्पादन होगा। बता दें, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई बैठक में नर्मदा नियंत्रण मंडल की बैठक में यह फैसला लिया गया है। नर्मदा नियंत्रण मंडल की बैठक में तय हुआ है कि नर्मदा नदी पर पांच सिंचाई परियोजनाओं के निर्माण की मंजूरी दी गई। इन पांच सिंचाई परियोजनाओं पर 11,540 करोड़ रुपए की लागत आएगी। जिन परियोजनाओं का निर्माण किया जाना है उनमें डिंडोरी जिले की अपर नर्मदा योजना शामिल है, जिसमें 45,600 हेक्टेयर जमीन की सिंचाई होगी। होशंगाबाद जिले की दूधी में सिंचाई परियोजना का निर्माण किया जाएगा, जिसमें 55,410 हेक्टेयर जमीन की सिंचाई होगी। नरसिंहपुर जिले की शक्कर पेंच लिंक परियोजना से पंचानवे हजार आठ सौ उनतालीस हेक्टेयर जमीन की सिंचाई होगी। मंडला जिले की बसानिया सिंचाई परियोजना से 8,780 हेक्टेयर जमीन की सिंचाई की जाएगी। सीहोर के डोबी में भी सिंचाई परियोजना का निर्माण किया जाएगा, जिससे 8,544 हेक्टेयर जमीन की सिंचाई होगी। इस पर, इन परियोजनाओं में Madhya Pradesh के हिस्से के दो दशमलव दो दो तीन एम ए एफ नर्मदा जल का इस्तेमाल होगा। मुख्यमंत्री ने कहा है कि नहरों के निर्माण में गुणवत्ता को प्राथमिकता दी जाएगी। साथ ही समूह माइक्रो सिंचाई परियोजना, नर्मदा नदी के विभिन्न घाटों के विकास के काम भी लगातार किए जाएंगे।
दोपहर तक sponsored by Kautilya academy Rewa.